इससे पहले पार्ट में हमने पढ़ा था कि एक yarn होता क्या है और yarn के कितने टाइप्स होते हैं। yarn को हमने दो टाइप्स में डिवाइड किया था, एक हमारा स्पन yarn और दूसरा हमारा फिलामेंट yarn। अब हम बात करते हैं कि आपका एक yarn और एक thread में क्या डिफरेंस होता है। आपका yarn और thread आप किस तरीके से उसमें डिफरेंस कर सकते हो। दोनों को अगर आप हिंदी में बोलोगे तो, तो दोनों को आप धागा बोलते हो, ठीक है। आप yarn का मतलब भी धागा बोलते हो और thread का मतलब भी आप धागा बोलते हो, लेकिन दोनों में अंतर होता है। yarn और thread आपके दो अलग अलग चीज़ है। देख, अब हम पता लगाते हैं कि आप इनको अलग अलग क्यों बोलते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे वन, yarn में consist of one or more ply in it. इसमें बोला गया, गया है कि yarn में एक या एक से अधिक जो आपकी प्लाई है वो हो सकती है। और जो आपका thread है, thread always consist of more than one ply, लेकिन जो आपका thread है उसमें हमेशा एक से अधिक प्लाई होती है। तो इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि आपका जो yarn है, yarn में एक भी और एक से ज़्यादा भी आपकी प्लाई हो सकती है, लेकिन जो आपका thread है उसमें एक से ज़्यादा ही आपकी प्लाई होती है। तो ये था इनका सबसे पहला डिफरेंस कि जो आपका yarn है, yarn में आपकी एक भी प्लाई हो सकती है और एक से ज़्यादा भी आप प्लाई यूज़ कर सकते हो, लेकिन जो आपका thread, thread है उसमें हमेशा आपकी एक से ज़्यादा ही प्लाई आप उसमें यूज़ करते हो। उसके बाद है हमारा दूसरा point, it is normally used in weaving and knitting. जो आपका yarn है इसको नॉर्मली किस चीज़ में यूज़ किया जाता है, वीविंग के लिए या फिर निटिंग के लिए। आपका जो yarn है, आप yarn से क्या बनाते हो, आप yarn से हमेशा फैब्रिक को ही बनाते हो। तो yarn का जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है नॉर्मली, जो ये यूज़ करने के लिए जो किया जाता है ये वीविंग के लिए या फिर निटिंग के लिए किया जाता है। लेकिन जो आपका thread है, it is mostly use in sewing cloth and in needle work. जो आपका thread है ये मोस्टली किस चीज़ में यूज़ किया जाता है, ये कपड़ों को सीलने के लिए यूज़ किया जाता है, या फिर आपका जो निडल वर्क होता है, आपका जो सुई का काम होता है, उसके लिए आप धागे का इस्तेमाल करते हो, उसके लिए आप thread का इस्तेमाल करते हो। तो ये था आपका सेकंड डिफरेंस कि जो आपका yarn है, yarn आपका वीविंग और निटिंग के लिए काम में आता है, लेकिन जो आपका thread है, thread आपका स्विंग क्लॉथ मतलब आपके कपड़ों को सीलने के लिए या फिर सुई के काम जो होता है, जो आपका निडल, निडल वर्क होता है, ये आपके उसमें काम आता है। इसके बाद करते हैं हम third point, it can not be referred as thread. जो आपका जो yarn है आपको इसमें बोला गया है कि yarn को आप thread नहीं बोल सकते। जो आपका yarn है it can not be referred as thread. जो आपका yarn है, yarn को आप क्या नहीं बोल सकते हो, आप उसको thread नहीं बोल सकते हो। लेकिन जो आपका thread है, it may be referred as yarn also, लेकिन आप जो thread है उसको धागा बोल सकते हो। आपने सुना होगा कि बहुत से लोग जो आपका जो thread होता है उसको yarn भी बोलते हैं। तो जो आपका thread है आप उसको yarn बोल सकते हो, लेकिन जो आपका yarn है आप उसको thread नहीं बोल सकते। उसके बाद है आपका difference number four, yarn has less elongation and strength. इसमें बोला गया है कि जो yarn है उसकी लंबाई और शक्ति जो है, जो इसकी स्ट्रेंथ है वो कम होती है। आपका जो yarn है, yarn की लंबाई, उसका इलोंगेशन और जो उसकी स्ट्रेंथ है, जो उसकी ताकत है वो क्या होती है, वो कम होती है। अगर मैं बात करूँ thread की, thread has more elongation and strength. इसमें बोला गया है कि जो आपका thread है, जो आपका धागा है, आपके धागे की ताकत और जो उसकी लंबाई है वो एज़ कंपेयर टू yarn से क्या होती है, वो ज़्यादा होती है। उसके बाद बात करते हैं हम आपके फिफ्थ डिफरेंस की। Usually yarn is sold, usually yarn is solid in bigger package. इसमें बोला गया है कि जो आपका yarn है ये आमतौर पर बड़े पैकेज में बेचा जाता है, क्योंकि yarn से क्या बनाए जाते हैं, yarn से आपके क्लोथ बनाए जाते हैं, आपका वीविंग और निटिंग का काम होता है। तो जो yarn है ये आपको, आप इसको बड़े पैमाने पे बेचते हो, जो पै, बड़े पैकेज में आप इसको बेचते हो। तो इसमें यही चीज़ बोली गई है कि yarn usually yarn is sold in bigger package. जो आपका yarn है ये आमतौर पर एक बड़े पैकेज में बेचा जाता है। अगर हम बात करें thread की, thread is the thread is normally solid, the thread is normally sold in smaller package. जो आपका thread, आप thread से क्या काम करते हो, आप सिलाई का काम करते हो, आप निडल का काम करते हो। तो इसलिए इसमें चीज़ क्या चीज़ बोली गई है, जो आपका धागा है ये आमतौर आमतौर पर आपको एक छोटे पैकेज में ये बेचा जाता है। ठीक है, इसके बाद हम बात कर अब हम बात करते हैं अपने सबसे लास्ट पॉइंट की कि हम लोग yarn को किस तरीके से प्रोड्यूस करते हैं, उसको कैसे बनाते हैं। Yarn is produce by spinning of textile fibre together. इसमें बोला गया है जो आपका yarn है आप इसको किस तरीके से कैसे आप इसको प्रोड्यूस करते हो, आप जो आपके टेक्सटाइल फाइबर है उनको एक साथ आप मिलाकर उसको स्पिनिंग के द्वारा आप उसको क्या करते हो, उसको प्रोड्यूस करते हो। आप उसको कताई के द्वारा आप अपना जो yarn है आप उसको बनाते हो। लेकिन जो आपका thread है, आप thread किस तरीके से आप प्राप्त करते हो। The the thread is obtain by twisting two or more ply of yarn together. जो आपका thread है ये आप दो या दो से ज़्यादा आपके yarn की जो प्लाई होते हैं आप उनको एक साथ ट्विस्ट करके आप क्या करते हो, आप एक thread ऑब्टेन करते हो। लेकिन जो आपका yarn है, आप yarn कैसे करते हो, जितने भी आपके जो टेक्सटाइल फाइबर है आप उनको क्या करते हो, जो आपके टेक्सटाइल फाइबर है आप उनको एक साथ स्पिनिंग करके, आप स्पिनिंग के माध्यम से आप yarn को प्रोड्यूस करते हो। लेकिन जो आपका thread है, आप thread किस तरीके से बनाते हो, आप अपने जो आपके yarn है, आपके yarn की जो प्लाई है, ठीक है, आप दो या दो से ज़्यादा प्लाई को लेकर उनको ट्विस्ट करते हो, एस या फिर वाई ट्विस्ट करते हो, और जिससे आप क्या बनाते हो, आप अपना एक thread को ऑब्टेन करते हो। तो ये थे आपके डिफरेंस, ठीक है, कि आपका yarn क्या होता है और आपका thread क्या होता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि classification ऑफ टेक्सटाइल, वो सॉरी classification ऑफ yarn, कि हमारा जो yarn है वो कितने पार्ट्स में उसको क्लासीफाई किया गया है। अब हम बात करते हैं कि जो हमारा classification ऑफ yarn है इसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। हमारा yarn को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है हमारा simple yarn, उसके बाद है हमारा नोवेल्टी yarn और उसके बाद है हमारा मिक्स्ड कॉम्प्लेक्स yarn. ठीक है, जो हमारा सिंगल yarn है, सिंगल yarn को आपको कितने पार्ट्स में डिवाइड है, सिंगल जो yarn है आपका दो पार्ट्स में डिवाइड है। सबसे पहले है आपका सिंगल स्ट्रैंड, दूसरा है आपका प्लाई और मल्टी स्ट्रैंड। ठीक है, इसके बाद है आपका नोवेल्टी yarn. नोवेल्टी yarn आपके कितने पार्ट्स में डिवाइड है, knotted, knotted yarn, loop yarn, corkscrew yarn और फेदर yarn. ये आपके चार पार्ट, चार पार्ट में डिवाइड है। और इसके बाद है आपका कॉम्प्लेक्स yarn, जो आपका मिक्स्ड yarn है। ठीक है, ये थे हमारे classification ऑफ yarn. ठीक है, कि जो आपका yarn है, आपका yarn कितने पार्ट्स में डिवाइड है। आपका जो yarn है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। जो आपका simple yarn है ये दो पार्ट में डिवाइड है, सिंगल और प्लाई और मल्टीपल स्ट्रैंड में। और जो आपका नोवेल्टी है ये आपका knotted loop, corkscrew and feather yarn में। और सबसे लास्ट वाला आपका कौन सा है, मिक्स्ड कॉम्प्लेक्स के yarn में। ठीक है, ये था आपका classification ऑफ yarn. अब हम क्या करते हैं, अब हम अपना classification ऑफ yarn को अब हम डिटेलिंग में पढ़ेंगे कि जो हमारा yarn है वो किस तरीके से क्लासीफाई किया गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं classification ऑफ yarn. जैसे कि हमने पहले बात की थी, जो हमारा classification ऑफ yarn है इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था। सबसे पहले हम पढ़ेंगे हमारा simple yarn, कि जो हमारा simple yarn है, simple yarn को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है। देखिए आइए स्टार्ट करते हैं अपना simple yarn. सबसे पहले कि simple yarn होता क्या है।
The thickness of ordinary yarn is uniform. इसमें बोला गया है कि जो साधारण yarn की जो मोटाई है वो क्या होती है, यूनिफॉर्म होती है। जो आपका जो ऑर्डिनरी yarn जो होता है उसकी जो थिकनेस है वो कैसी आपको दिखाई देती है, यूनिफॉर्म दिखाई देती है, एक समान दिखाई देती है। And its surface is smooth, और जो इसका सरफेस है, जो इसका सतह है वो कैसा दिखाई देता है, स्मूथ, मतलब वो जो इसकी सतह है वो आपको कैसी दिखाई देती है, चिकनी दिखाई देती है। Its length, its length plus the number of turn per inch is equal. इसमें बोला गया है कि जो इसकी लंबाई के साथ साथ प्रति इंच टर्न की जो संख्या है, जो नंबर है, वो बराबर होती है। जो प्रति इंच मतलब आपका पर इंच जो आप टर्न लेते हो, ये जैसे कि इसमें दिखाया गया है कि पर इंच जो ये टर्न लिया गया है, ये जो नंबर है उसकी जो लेंथ है वो क्या है, इक्वल है। कि इसकी लंबाई के साथ साथ जो ये प्रति इंच जो टर्न लिया गया है, टर्न लेने की जो नंबर है वो क्या है, बराबर है। Most of the standard fabric use for clothing and household purpose are made from these yarn. इसमें बोला गया है कि जितने भी आपके जो स्टैंडर्ड फैब्रिक है जो आप यूज़ करते हो क्लोथिंग में और हाउस होल्ड पर्पस के लिए, वो सभी किससे बनाए जाते हैं, वो सभी आपके simple yarn से बनाए जाते हैं। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कि हमारा simple yarn कितने पार्ट्स में डिवाइड है। सबसे पहले है ये आपका सिंगल स्ट्रैंड। ठीक है, सिंगल स्ट्रैंड आपका जो एक तंतु जो होता है उससे ये बनाया जाता है। A single strand of excellent quality is use for the manufacture of light weight and fine fabric. इसमें बोला गया है कि जो आपका एक्सीलेंट क्वालिटी के जो आपके एक सिंगल स्ट्रेंथ का, का उपयोग हल्के हल्के जो वेट वाले, लाइट वेट वाले और जो आपके फाइन फैब्रिक होते हैं उन कपड़ों के मैन्युफैक्चर के लिए किया जाता है। इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपके सिंगल स्ट्रैंड जो आपके yarn है, इनका जो उपयोग है, इनका जो यूज़ है वो किसके लिए किया जाता है, इनका जो यूज़ है वो जो आपके ये एक्सीलेंट क्वालिटी के जो आपके सिंगल स्ट्रैंड जो yarn है, इनका उपयोग लाइट वेट, लाइट वेट वाले और जो आपके फाइन फैब्रिक है उनको मैन्युफैक्चर करने के लिए ये क्या करते हैं, इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो आपका जो सिंगल स्ट्रैंड है इसमें यही चीज़ बोली गई है कि इसका उपयोग कि, किस चीज़ में किया जाता है, इसका उपयोग जो है ये आपका एक्सीलेंट क्वालिटी के जो आपके सिंगल स्ट्रैंड है इनका उपयोग लाइट वेट वाले या फिर आप बोल सकते हो कि फाइन फैब्रिक के जो कपड़े होते हैं उनके मैन्युफैक्चर के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसके बाद है the coarse and poor quality The coarse and poor quality single strand is used for making coarse cloth. इसमें बोला गया है कि जो आपके मोटे और जो ख़राब क्वालिटी वाले जो आपके सिंगल स्ट्रैंड का जो उपयोग है वो आपके मोटे कपड़े बनाने के लिए किया जाता है। जो आपके मोटे, जो आपके कोर्स और पुअर क्वालिटी के जो आपके सिंगल स्ट्रैंड है उनका यूज़ किस चीज़ में किया जाता है? जो आपके मोटे जो क्लोथ होते हैं, जो आपके कोर्स क्लोथ होते हैं उसको बनाने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। These are called staple और filament fibre made by rotating together. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि इन्हें स्टेपल या फिर आपका फिलामेंट जो फाइबर है उनको साथ साथ घुमाकर बनाए जाते हैं। इसको क्या, किस तरीके से आप इसका yarn बना सकते हो? आप इसके जो स्टेपल फाइबर है या फिर आपके जो फिलामेंट फाइबर है उनको एक साथ उसको घुमा के आप इसको बना सकते हो, जैसे कि इसमें दिखाया गया है। देखिए कि ये सबसे जो आपकी पहली फिगर है इसमें आपको दिखाया गया है कि ये जो आपके एक एक करके ये जो इधर साइड में दिखाई गई है धागे, ये आपके सिंगल स्ट्रैंड है जिनको क्या किया गया है, ये आपके स्टेपल फाइबर भी हो सकते हैं और ये आपके फिलामेंट फाइबर भी हो सकते हैं। इनको एक साथ रोटेट करके, इनको घुमा के आपका क्या बनाया गया है, आपका yarn बनाया गया है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं प्लाई yarn कि आपकी प्लाई yarn होती क्या है। Two or more simple yarn are twisted together to make a ply yarn. इसमें सिंपल बोला गया है कि आपकी दो या दो से ज़्यादा जो आपकी simple yarn है उनको हम क्या करते हैं, उनको एक साथ ट्विस्ट करते हैं और उनसे एक प्लाई बनाते हैं। ठीक है, उससे हम क्या बनाते हैं, उससे हम अपनी एक प्लाई yarn बनाते हैं। देखिए जो इससे पहले ऊपर उसमें हमने जो ये सिंगल, अपने एक सिंगल स्ट्रैंड जो तैयार किया था, हम ऐसे दो सिंगल स्ट्रैंड जो है हमारे दो सिंगल स्ट्रैंड हम तैयार करते हैं और फिर उनको क्या करते हैं, उनको आपस में ट्विस्ट करते हैं। जब उन, हम उनको आपस में ट्विस्ट करते हैं तब जाके हमारा क्या बन के आता है, तब जाके हमारा एक प्लाई yarn बन के आता है। तो इसमें यही बताया गया है कि आपका दो या दो से ज़्यादा simple yarn को आप क्या करते हो, ट्विस्ट करते हो एक साथ to make a ply yarn, एक प्लाई yarn को बनाने के लिए। These are also called multi strand yarn. इसको आप क्या बोल सकते हो, आप इसको मल्टी स्ट्रैंड yarn भी बोल सकते हो। जो आपका प्लाई yarn है, आप प्लाई yarn को एक मल्टी स्ट्रैंड yarn भी बोल सकते हो। They can be called two ply, three ply E T C according to the number of strand और thread use in construction. इसमें बोला गया है कि आप इसको क्या बोल सकते हो, आप इसको टू प्लाई yarn भी बोल सकते हो, थ्री प्लाई yarn भी बोल सकते हो, according to the number of strand और thread use in construction, कि आपने कितने आपने कितना स्ट्रैंड, आपने कितने नंबर ऑफ स्ट्रैंड या फिर thread इसमें यूज़ किया है इस yarn को बनाने के लिए, आपने कितने नंबर ऑफ जो आपके स्ट्रैंड है या फिर कितने नंबर ऑफ, नंबर ऑफ आपके thread आपने यूज़ किए, उस हिसाब से इसका नाम रखा जाता है कि ये टू प्लाई yarn है या फिर ये आपका थ्री प्लाई yarn है, ठीक है। These are, these, these yarn are more durable than single yarn. ये जो आपके yarn होते हैं ये आपके ज़्यादा ड्यूरेबल, ज़्यादा मजबूत yarn होते हैं आपके simple yarn के। And are use for floor covering E T C. और ये जो यूज़ करे जाते हैं ये आपके फ्लोर कवरिंग के लिए ये यूज़ किए जाते हैं। जो आपके जो ये जो आपके जो प्लाई yarn है ये किस में यूज़ किए जाते हैं, ये आपके फ्लोर कवरिंग के लिए यूज़ करे जाते हैं। It is also called folded yarn. और इसको हम किस नाम से भी जानते हैं, हम इसको फोल्डेड yarn के नाम से भी जानते हैं। Two ply yarn, it is also called double ply yarn. इसको हम टू प्लाई yarn को हम क्या बोलते हैं, हम इसको डबल प्लाई yarn भी बोल सकते हैं। To make it two different simple yarn are tied at both the end और a long single strand is held at both the end and twisted together. इसमें क्या बोला गया है कि ये जो आ-, ये जो आपका टू प्लाई yarn है इसे हम डबल प्लाई yarn भी बोल सकते हैं। इसे बनाने के लिए दोनों सिरों पर दो अलग-अलग simple yarn लेकर हम क्या करते हैं, उसमें गांठ लगा देते हैं और एक लंबे सिंगल स्ट्रैंड के दोनों सिरों पर हम पकड़कर उसको एक साथ क्या करते हैं, उसको मोड़ना स्टार्ट करते हैं, उसको एक साथ ट्विस्ट करना हम क्या कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। तो इसको क्या बोला गया है कि जो आपका ये टू प्लाई yarn है हम इसको डबल प्लाई yarn भी बोल सकते हैं। और इसे बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इसके दोनों सिरों पर जो आपके इसके दोनों जो एंड है, जो आपकी जो फाइबर है उसके जो दोनों एंड है उस पर हम क्या करते हैं, अलग-अलग जो आपके जो आपका सिंगल जो आपका ये simple yarn है उसमें क्या कर लगा देते हैं, उसमें हम गांठ लगा देते हैं। और आप एक लंबे सिंगल स्ट्रैंड को दोनों सिरों पर पकड़कर उसको साथ-साथ क्या करते हो, उसको मोड़ना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है, जैसे इसमें दिखाया हुआ है। इसके बाद है आपका थ्री प्लाई yarn, कि आपका थ्री प्लाई yarn होता क्या है। It is obtain by twisting a long single strand yarn. इसे किस तरीके से ऑब्टेन किया जाता है, आपका जो एक लॉन्ग सिंगल स्ट्रैंड yarn है उसको क्या करते हो आप, ट्विस्ट करते हो, उसके द्वारा आपको ये थ्री प्लाई yarn हमें मिलता है। It is folded twice to get three identical strand And small knot are made at both the end. इसमें क्या बोला गया है कि इसे एक लंबे सिंगल स्ट्रैंड yarn को मोड़कर हम लोग क्या करते हैं, इसको प्राप्त करते हैं। तीन समान स्ट्रैंड प्राप्त करने के लिए इसे दो बार मोड़ा जाता है। अगर आपको तीन समान जो स्ट्रैंड है वो अगर आपको प्राप्त करने हैं तो उसके लिए आप क्या करोगे, इसे दो बार आप इसको फोल्ड करोगे और जो आपके इसके दोनों सिरे जो है उस पर आप क्या करते हो, उस पर आप एक छोटी सी गांठ बना देते हो, ठीक है, तब जाके आप इसको बनाते हो। इसके बाद है आपका फोर प्लाई yarn, कि आपका फोर प्लाई yarn होता क्या है। It is also called cable yarn. जो आपका फोर प्लाई yarn है इसको आप किस नाम से भी जानते हो, केबल yarn के नाम से भी आप इसको जानते हो, ठीक है। To make this two strand of two ply yarn are twisted. आप क्या करोगे, जब आपको फोर प्लाई yarn जब आप बनाते हो तो आप क्या करते हो, जो आपके दो स्ट्रैंड ऑफ टू प्लाई जो yarn होते हैं, आपके जो दो प्लाई yarn है आप उनको एक साथ क्या करते हो, आप उनको एक साथ ट्विस्ट करते हो तो आपका फोर प्लाई yarn जो है ये बन के आता है। इसके बाद बात करी गई है कि आपका कोड yarn क्या है। It is a multiple strand yarn. जो हमारा जो कोड yarn है ये हमारा एक मल्टीपल स्ट्रैंड yarn है। To make this three, four और फाइव प्लाई yarn is taken. हम लोग जब कोड yarn बनाते हैं तो हम लोगों को क्या लेना पड़ता है, हम लोगों को तीन, चार या फिर पाँच हम प्लाई yarn लेते हैं and they are twist together, और उनको हम क्या करते हैं, उनको हम एक साथ ट्विस्ट करते हैं। And knot has to be tied at both the end, और जो इनके जो, जो दोनों सिरे जो होते हैं हमारे जो yarn है उनके दोनों सिरों पे हम एक नोट लगा देते हैं। To get the cord yarn. एक जो हमारी जो कोड है उसको बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसके दोनों सिरे पे हम क्या करते हैं, हम उस पर गांठ लगा देते हैं। They are mainly use for making rope. इसको ज़्यादातर इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, आपके जो रोप है, जो आपकी रस्सी जो बनाई जाती है उसके लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद है रोप yarn, कि आपकी रोप yarn होती क्या है। It is made by twisting two or more cord yarn. इसमें बोला गया है कि जो आपकी रोप yarn है, रोप yarn किस तरीके से बनाई जाती है, जब आप दो या दो से ज़्यादा कोड yarn को एक साथ ट्विस्ट करते हो तब जाके आपकी एक रोप yarn तैयार होती है। इसको और ज़्यादा सिंपल तरह समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक इसको एक डायग्राम से समझते हैं, ठीक है। डायग्राम से ये और आसानी से आप लोगों को समझ में आएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम डायग्राम से कि ये किस तरीके से होते हैं। देखिए इसकी हेल्प से हम समझेंगे कि हमारा एक सिंगल स्ट्रैंड क्या होता है, हमारा प्लाई yarn क्या होता है, हमारा टू प्लाई yarn क्या होता है, हमारा थ्री प्लाई yarn क्या होता है, हमारा फोर प्लाई yarn क्या होता है और हमारा रोप क्या होती है और हमारा कोड क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या काम किया गया है, यहाँ पे आपका एक जो रोप है, ठीक है, जो आपका सबसे लास्ट का जो स्टेप है, यहाँ पे उसको खोला हुआ है कि आपकी एक रोप जो है वो किस तरीके से बनाई जाती है। देखिए जैसे कि इसमें आप दिख रहे हैं यहाँ जहाँ पे सिंगल लिखा हुआ है, ठीक है, आपका एक सिंगल स्ट्रैंड क्या होता है कि ये आपके जो सिंगल जो स्ट्रेंथ होते हैं, जो आपके फाइबर जो होते हैं, ये अलग अलग तंतु से ये आपका बनाया जाता है। उन अलग अलग तंतु को आप क्या करते हो, आप उसको एक साथ ट्विस्ट करते हो, ठीक है, आप उसको घुमाते हो, उससे ट्विस्ट करके आप इसको क्या बनाते हो, आप इसका एक सिंगल स्ट्रैंड yarn बनाते हो। आप जब फाइबर जो होते हैं, आप जब उसको ट्विस्ट करते हो, उससे आपका क्या बनता है, आपका एक सिंगल स्ट्रैंड yarn बनता है। जब आपके सिंगल स्ट्रैंड, आपके ये देखो, आपके ये दो सिंगल स्ट्रैंड दिखाए गए हैं, जब आप इन दो को ट्विस्ट करोगे तो आपका क्या बनता है, आपका टू प्लाई yarn बनता है। और जब आप दो टू प्लाई yarn को एक साथ ट्विस्ट करते हो तो आपका कोड बनता है, ठीक है। जब आप तीन या तीन से ज़्यादा, जब आप चार कोड yarn को एक साथ क्या करते हो, ट्विस्ट करते हो, तो आपकी रोप बनती है, ठीक है। ये आपका दिखाया हुआ है कि आपकी जो रोप है, आपकी रोप में आपको कोड yarn भी देखने को मिलते हैं, आपको टू प्लाई yarn भी आपको देखने के लिए मिलते हैं, आपको थ्री प्लाई yarn भी आपको देखने के लिए मिलते हैं, आपको सिंगल स्ट्रैंड yarn जो है ये भी आपको देखने के लिए मिलता है। जब हम एक रोप को अलग अलग पार्ट में जब डिवाइड करते हैं तो उसमें हमें कोड yarn, टू प्लाई yarn और सिंगल जो स्ट्रैंड है आपका, ये तीनों चारों आपको इसमें देखने के लिए बनते हैं। क्योंकि जो आपका रोप है, आपकी रोप किस तरीके से बनाई हुई रहती है, अगर हम इसको सबसे इनिशियल उसमें खोल के देखें तो जो आपका जो सिंगल स्ट्रैंड है, आपके दो सिंगल स्ट्रैंड को मिला के आपका टू प्लाई yarn बनता है। जब आप दो सिंगल स्ट्रैंड yarn को तैयार करते हो, उनको आपस में ट्विस्ट करते हो, तो आपका टू प्लाई yarn बनता है। जब आप दो जो आपके टू प्लाई yarn है, उन जब आप दो टू प्लाई yarn को एक साथ में ट्विस्ट करते हो, ठीक है, दो टू प्लाई yarn को या फिर थ्री टू प्लाई yarn को आप क्या कर, थ्री प्लाई yarn को आप दो बार क्या करते हो, आप उसको ट्विस्ट करते हो। आपके थ्री, आपके जो ये प्लाई yarn है कितने टाइप्स के थे, ये आपके टू प्लाई yarn है, ये आपके थ्री प्लाई yarn है, ये आपके फोर प्लाई yarn है। अगर आप टू प्लाई yarn को दो बार आप उसको ट्विस्ट करोगे तब भी आपकी एक कोड बनती है। अगर आप थ्री प्लाई yarn को दो बार ट्विस्ट करोगे उससे भी आपकी एक कोड बनती है। अगर आप फोर प्लाई yarn को दो बार ट्विस्ट करोगे तो उससे भी आपकी एक कोड प्लाई yarn बनती है, ठीक है। जब आप ये जो आपकी कोड प्लाई yarn है, जब आप दो कोड प्लाई yarn को एक साथ आप ट्विस्ट करोगे, ठीक है, तो उससे हमारी एक रोप बनाई जाती है। तो ये था आपका कि आपका जो सिंगल, जो आपका simple yarn है, आपका simple yarn किस तरीके से बनाया जाता है, ठीक है। आपके simple yarn में आपका सिंगल स्ट्रैंड आता है, आपका प्लाई yarn आता है। आपका जो प्लाई yarn है ये आपका तीन पार्ट में डिवाइड है। आप इसे टू प्लाई yarn भी बोल सकते हो, आप इसे थ्री प्लाई yarn भी बोल सकते हो, आप इसे फोर प्लाई yarn भी बोल सकते हो। इसके बाद आपका कोडेड प्लान होता है, कोडेड प्लाई होता है, सॉरी कोडेड yarn होता है, और जो सबसे लास्ट है आपका रोप yarn होता है। इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कि आपका नोवेल्टी yarn क्या होता है। Thank you.